नमस्कार दोस्तों and a very very happy Sunday, साथ ही साथ आपको एक प्यारा सा गुड मॉर्निंग। दोस्तों आपको पता है कि हर एक संडे को हम लोग जो करते हैं वो आज भी करेंगे, और हर एक संडे को हम लोग क्या करते हैं ये तो आपको आपका रूटीन ही बन गया होगा कि हर एक संडे को हम लोग को क्या करना होता है, Weekly Current Affairs को रिवाइज करना होता है। तो आइए दोस्तों, हम और आप सब मिलकर Weekly Current Affairs को रिवाइज करते हैं। और आज का वीक का जो डेट था वो कब से कब तक, 16 मई टू 22 मई। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग आगे आने वाले कुछ मिनट में इस वीक में जितने भी इम्पोर्टेंट घटनाक्रम हुए हैं उसके बारे में डिटेल से नहीं, शॉर्ट रूप से जानेंगे, क्योंकि डिटेल से श्वेता मैम के द्वारा आपको इत्मीनान से बताया जाता है विथ स्पाइसी एक्स्ट्रा मसाला। और मैं बार-बार बोलता रहा हूँ कि उसके सामने कुरकुरे भी क्या चीज़ है। ये एक्स्ट्रा मसाला आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए कि एक्स्ट्रा मसाला से जो प्रश्न है वो आपके एग्जाम्स में डायरेक्ट पूछे जाएंगे। ओके, और एक दो महीना बाद एग्जाम होगा ही, ठीक है, क्योंकि अब कोविड धीरे धीरे कमज़ोर पड़ रहा है, शायद तीसरी लहर आए, शायद इसकी भी संभावना है कि तीसरी लहर आ सकती है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, अब तो लगभग लोग वैक्सीनेटेड भी होते जा रहे हैं। ठीक है, तो चिंता करने की बात नहीं है, पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, आपकी परीक्षा भी होगी ही। ठीक है दोस्तों, तो इतनी ही हुई इधर उधर की बातें। अब आइए टू the point, अपनी बातों पर बात करते हैं। हमारी बात क्या है कि यदि आप लोगों में से कोई हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। ओके, ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ कि यदि मैं कोई भी या हमारी टीम कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो आपके लिए लाए तो आपको जल्द से उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आपका कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो कभी भी मिस ना हो। तो I think दोस्तों कि आप लोगों ने अब तक वीडियो को लाइक कर लिया होगा। अब वीडियो को लाइक करते चलिए, यदि नहीं किया है तो आगे बढ़ते हैं। अब let's start. चलिए देखते हैं हमारा पहला प्रश्न क्या है। चलिए, एक अपॉइंटमेंट से रिलेटेड हमारा पहला प्रश्न है, और जैसा कि आपको पता है एजेंडा मैं बताता नहीं हूँ, लेकिन फिर भी एजेंडा एक बार मैं बता देता हूँ क्या एजेंडा रहता है। नेशनल न्यूज़, इंटरनेशनल न्यूज़, कुछ इंपॉर्टेंट ऑबिचुअरी के बारे में पढ़ेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, यही सब के बारे में आगे पढ़ना है। कोई चक्रवात आया था उसके बारे में पढ़ेंगे, और यही सब के बारे में फिर आगे कंटिन्यू करेंगे। ठीक है दोस्तों, तो आइए पहले प्रश्न को हम लोग पढ़ लेते हैं। पहला प्रश्न क्या है कि भारतीय मूल की किस महिला को व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया गया है? Not Raveena Tandon, it is Neera Tanden. कौन? नीरा टंडन को भारतीय, ये भारतीय मूल की है, इन्हें व्हाइट हाउस का वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किया गया है। ठीक है, देखिए जैसा कि आपको पता है बहुत सारे भारतीय लोग विदेशों में रह रहे हैं। अब चूंकि पहले जाके स्थापित हुए लोग, मतलब कुछ सम 20-25 साल पहले उनके माता-पिता जाकर वहाँ रहने लगे, या फिर 30 साल पहले, धीरे-धीरे अब वो लोग वहाँ के निवासी टाइप के हो गए, हो गए तो वहाँ के लोग अब सत्ता में आ जाएंगे, ये तो होना ही था। तो बस आपको आगे कुछ दिन बाद मिलेगा, आपको तो न्यूज़ मिल भी रहा होगा कि बहुत सारे देशों में भारतीय मूल के राष्ट्रपति प्रधानमंत्री हैं, और आगे भी ऐसा देखने को मिलेगा।
और वो दिन दूर नहीं है कि अमेरिका का राष्ट्रपति कोई भारतीय मूल का होगा, उपराष्ट्रपति तक तो पहुंच ही चुके हैं ना। चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने कोरोना पीड़ित पत्रकारों को मुफ्त इलाज करवाने की घोषणा की है? Which state government has announced to provide free treatment to journalist suffering from corona. तो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा यह कदम उठाया गया है क्या कि जो भी पत्रकार कोरोना से पीड़ित होते हैं उनको फ्री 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 इलाज करवाया जाएगा। ठीक है, ये काफ़ी सराहनीय कदम भी है। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। इस प्रश्न में कोई खास बात थी नहीं। अगला प्रश्न क्या है देखिए। अगला प्रश्न है कि किस देश ने पहली ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह E W G employment working group meeting की मेजबानी की है? तो भारत। अभी हाल फिलहाल में भारत ने पहली ब्रिक्स रोजगार कार्य समूह की मेजबानी की है। आपको पता है कि ब्रिक्स की यदि हम लोग बात कर ले तो ब्रिक्स में पांच देश हैं, बी आर आई सी एस होता है ना, B R I C S, Brazil, Russia, India और कौन कौन, चाइना और साउथ अफ्रीका। ठीक है, ये ब्रिक्स में है। तो पिछला जो हुआ है रसिया में हुआ है इसका सम्मेलन, और नाम के हिसाब से इस बार जो इसका सम्मेलन होगा वो इंडिया में होगा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। चलिए अब अगले प्रश्न की ओर हम लोग बढ़ चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि बच्चों में किस प्रकार की बीमारी का प्रमुख कारण एच पी आई वी है? H P I V is the leading cause of which type of disease in children. तो चिल्ड्रन में, बच्चों में श्वसन रोग होता है जिसका एक प्रमुख कारण एच पी आई वी है। ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा कि श्वसन रोग का कारण क्या है बच्चों में, एच पी आई वी है। ओके, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। देखिए एक फिर आपको दिखेंगे, निर्वासित तिब्बत सरकार के नए पीएम कौन बन गए हैं? अभी हाल फिलहाल में तिब्बत में नए पीएम बने हैं। बाकी तिब्बत तो आपको पता ही है कि चीन के अधीन है, और तिब्बत के नए पीएम कौन बने अभी? पेम्पा सेरिंग। ठीक है, ध्यान रखिएगा, बस ऐसे ही ध्यान रखना है, रटना नहीं है, एक दो बार में रिकवर हो जाएगा। और यदि आप लोग इसका डेली टेस्ट भी देते हैं, जो Daily Current Affairs आपके लिए आता है, टेस्ट कहाँ देना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाइए ज्वाइन कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्विजेज होते हैं। ठीक है, बाकी आपकी मर्जी। अब अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए है कि हाल ही में पूर्वोत्तर राज्य की पहली महिला वित्त मंत्री कौन बन गई है? अजंता नियोग। कौन दोस्तों? अजंता नियोग पूर्वोत्तर राज्य की पहली महिला वित्त मंत्री बन गई है। और किस राज्य की बनी है? तो असम की। असम में चूंकि बीजेपी ही जीती है, लेकिन मुख्यमंत्री चेंज हुए हैं। सर्बानंद सोनोवाल की जगह पर कौन बने गए? हेमंत बिस्वा, आपको याद होगा, वो बने हैं। ठीक है, तो उन्हीं की मंत्रिपरिषद में एक महिला वित्त मंत्री बनाई गई है पहली बार पूर्वोत्तर राज्य में, और उनका नाम क्या है? अजंता नियोग। ठीक है, ध्यान रखिएगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट बात है। तब तक अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलेंगे कि हाल ही में भारतीय महिला क्रिकेट टीम के हेड कोच कौन नियुक्त हुए हैं? तो रमेश पोवार भारतीय महिला क्रिकेट टीम के हेड कोच नियुक्त हुए हैं।
बाकी एक और बात मैं बताता हूँ, पूछेगा नहीं, बस ध्यान रखिए, श्रीलंका के दौरे पर इंडिया जाने वाली है, ये तो आपको पता ही होगा कुछ समय बाद। तो उसके लिए कोच कौन बनाए गए हैं, न्यूज ऐसा है, हंड्रेड परसेंट शायद श्योर ही है कि राहुल द्रविड़ बनाए जाएंगे उसके लिए कोच। ओके, और राहुल द्रविड़ कोचिंग के लिए काफ़ी फेमस भी है। आपको पता होगा इधर हाल फिलहाल में पृथ्वी शॉ की जो टीम थी, इंडिया अंडर 19 वर्ल्ड कप भी जीता था उनके देख रेख में, उनके निर्देशन में, तो वो काफ़ी अच्छे कोच हैं। ओके, बहुत बढ़िया बात है और हमारी टीम अच्छा प्रदर्शन करेगी। ओके, चलिए, और यदि आप लोग टी वी एफ के एस्पायरेंट्स देखे होंगे तो उसमें बताता है कि ये नहीं कि आप एकदम फेमस हो जाइए, मतलब आप एकदम बढ़िया एग्ज़ाम पास कर लिए तभी आप किसी को गाइड कर सकते हैं, ऐसा कोई बात नहीं है। जो फेल होता है वही बताता है कि कमी कहाँ है, दिक्कत कहाँ है, जो मैंने की तो फेल हो गया, आप वो नहीं कीजिए, ठीक है। तो जो फेल होता है वही आपको अच्छा से गाइड कर सकता है। चलिए दोस्तों, अब अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। ये तो हो गया रमेश पवार की बातें। प्रत्येक वर्ष विश्व दूरसंचार दिवस कब मनाया जाता है? When is world telecommunication day celebrated every year? तो 17 मई को प्रत्येक वर्ष दूरसंचार दिवस मनाया जाता है। और अभी तक आप लोगों ने टी वी एफ की एस्पायरेंट्स नहीं देखी है, देख लीजिए, अच्छा काम है, ठीक है। इधर उधर की बातें देखने से तो बेहतर ही है। हाँ, कोरोना न्यूज़ देखने से बेहतर है आप वही देख लीजिए, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा, कुछ कुछ तो आपको फ़ायदा होगा ही। अब क्या होगा वो आप पर निर्भर है कि आप उसमें से क्या चूज करते हो। चलिए तब तक अगले प्रश्न की ओर चलेंगे। मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब किसने अपने नाम किया है? Who has won the Miss Universe 2020 title? तो मिस यूनिवर्स 2020 का खिताब एंड्रिया मेजा जो कि मैक्सिको है, इन्होंने अपने नाम किया है। और ये प्रश्न आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 3 बार 4 बार जितने स्टार लगाने लगा लीजिए, लेकिन इसको रट लीजिए। ओके, बहुत कम प्रश्नों को मैं रटने बोलता हूँ, वैसे रटने की ज़रूरत है भी नहीं, इसको डेली, वीकली और मंथली में इसे भी 3 बार कवर किया जाएगा तो आपको याद ही हो जाएंगे यदि आप लोग रोज़ाना फॉलो कर रहे हो तो। चलिए अब अगले प्रश्न की ओर चलेंगे कि किस टेनिस खिलाड़ी ने गत चैंपियन नोवाक जोकोविच को हराकर 10वीं बार इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीत लिया है? तो राफेल नडाल 10वीं बार इटालियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट के विजेता बने हैं। और ज़्यादा कुछ नहीं इसके बारे में, मैं आपको 4 ऑस्ट्रेलिया, फ्रेंच, विंबलडन, यूएस इतने ही ध्यान रखने होते हैं, ठीक है। और बाकी अभी हाल फिलहाल में यदि आप लोग घूम फिर रहे हैं, मतलब मान लीजिए कि अभी अगले महीने एग्जाम होने वाले हैं, तो एक दो बार ये सब भी देख लीजिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि भारत के पश्चिमी तट से टकराने वाली चक्रवात तौकाते, बहुत सारे तौकाते भी बोल रहे हैं, ठीक है। तो चक्रवात तौकते या तौकाते का नामकरण किस देश ने किया है? आपको पता होना चाहिए, इसका नामकरण किस देश ने किया है? म्यांमार ने किया है। और एक ऐसा न्यूज़ भी मिला है कि इधर बे ऑफ बंगाल में ये रेंज में, ये आसपास में फिर एक लो प्रेशर का क्षेत्र बन रहा है। और लो प्रेशर का क्षेत्र बनने का मतलब क्या है कि फिर एक चक्रवात आ सकता है। अब ये वाला चक्रवात आएगा, ये किधर तबाही मचाएगा? उड़ीसा, वेस्ट बंगाल में। तो शायद तैयार हो जाइए आप लोग एक और चक्रवात झेलने को, ठीक है। तो ये था तौकाते के बारे में। और ये किस देश ने इसका नाम रखा है? म्यांमार ने। ये किस तट से टकराया है? तो आपको पता होगा कि भारत के पश्चिमी तट से टकराया है। केरल चलिए, कर्नाटक चलिए, गुजरात चलिए, महाराष्ट्र चलिए, ये सब जगह पर ये टकराया है। ठीक है, अब तो इसका प्रभाव भी खत्म हो गया। नाम ध्यान रखिएगा, म्यांमार इसका नाम दिया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलेंगे कि हाल ही में कौन से देश ने 2022 में कतर में होने वाले फीफा विश्व कप से बाहर निकलने की घोषणा की है? और यही भी देश, जिस देश की मैं बात कर रहा हूँ, इसका उत्तर पहले मैं बता देता हूँ, नॉर्थ कोरिया। नॉर्थ कोरिया ने यह भी घोषणा की थी कि मैं ओलंपिक से बाहर हो रहा हूँ, मतलब कि ओलंपिक से बाहर निकलने वाला भी पहला देश कौन है? नॉर्थ कोरिया ही है। और कतर में होने वाले जो फीफा वर्ल्ड कप 2022 में होगा, उससे भी बाहर निकलने वाला पहला देश कौन है? नॉर्थ कोरिया। कारण कोरोना। ठीक है, कोरोना सब कुछ चौपट कर दिया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। एक अवार्ड के बारे में प्रश्न है कि इनमें से किस व्यक्तित्व को 2021 का इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड मेडल प्रदान किया जाएगा? Which of the following personalities will be awarded the international invincible gold medal of 2021? तो रमेश पोखरियाल निशंक जी को ये गोल्ड मेडल प्रदान किया जाएगा।
और दोस्तों आपको ये बात तो पता ही होगा कि रमेश पोखरियाल निशंक साहब जो हैं, इनको कौन सा अभी मिनिस्ट्री मिला हुआ है? तो शिक्षा मिनिस्ट्री, मतलब शिक्षा मंत्री यही है। यदि एक साल पहले की बात हम लोग कर रहे होते, यदि ये पिछले साल की बात यदि हम लोग कर रहे होते तो इन्हें मानव संसाधन विकास मंत्री कहा जाता था, लेकिन अब इन्हें शिक्षा मंत्री कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, आपको पता है अभी कुछ दिन आने वाले कुछ और दिनों तक शादी का मौसम है। ठीक है, तो आपको यदि बैकग्राउंड में कुछ म्यूजिक भी सुनाई देगा तो एंजॉय करते चलिएगा। ठीक है, चलिए तब तक अगले प्रश्न की ओर हम लोग चलते हैं। ऐसे मैं कोशिश करूंगा कि मैं अपना आवाज़ लाउड कर लूँ ताकि आप लोग को म्यूजिक पर कम असर पड़े। प्रश्न है कि हाल ही में आई पुस्तक Sikkim a history of intrigue and alliance के लेखक कौन है? सिक्किम के बारे में बात है तो प्रीत मोहन सिंह मलिक। कौन दोस्तों? प्रीत मोहन सिंह मलिक इसके लेखक है। पुस्तक का नाम ध्यान रखिएगा, Sikkim a history of intrigue and alliance. ठीक है, चलिए ज़्यादा कुछ नहीं इसके बारे में। ये न्यूज, ये न्यूज काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही दुखद न्यूज है, निधन का न्यूज है कि आईएमए के पूर्व अध्यक्ष डॉक्टर के के अग्रवाल का बासठ वर्ष की उम्र में निधन हो गया। उन्हें भारत के किस सर्वोच्च पद से सम्मानित किया गया था? तो ये पद्मश्री से सम्मानित थे। कुछ दिनों पहले मैं इनका एक वीडियो देख रहा था यूट्यूब पर, ये बता रहे थे कि कोरोना से मतलब किसको किसको खतरा नहीं है। तो ये उसमें बता रहे थे कि 12 साल के बच्चों का कोरोना दोस्त है, आता है, मिलता है, एक दो दिन रहता है, फिर चला जाता है। काफ़ी हम्बल व्यक्तित्व भी था इनका, लेकिन क्या कीजिएगा, जिसको जब जिसकी आयु पूरी हो जाती है उसको जाना ही पड़ता है, या फिर आप कितने अच्छे हो या फिर आप कितने ख़राब हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, तो नाम ध्यान रखिएगा, डॉक्टर के के अग्रवाल I am के पूर्व अध्यक्ष भी रह चुके थे और ये पद्मश्री से सम्मानित थे। ठीक है दोस्तों,
एक और प्रश्न है कि भारतीय भाषा शिक्षण ऐप बनाने के लिए इनोवेशन चैलेंज किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? ऑप्शंस नीचे हो चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं। ऑप्शन देखिए, आपका ऑप्शन है और इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? माई गव। माई गवर्नमेंट के द्वारा एक लॉन्च किया गया इनोवेशन, मतलब एक ऐप लॉन्च किया गया जिसका नाम क्या है? इनोवेशन चैलेंज। ठीक है, ध्यान रखिएगा, भारतीय भाषा शिक्षण ऐप है। ओके, चलिए ज़्यादा कुछ नहीं इसके बारे में, कन्फ्यूजन आपको भी क्रिएट होगा।
ये प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि विश्व संग्रहालय दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष 18 मई को विश्व संग्रहालय दिवस मनाया जाता है। चूँकि म्यूजिक आ रही है, आप भी परेशान हो रहे होंगे, मैं भी डिस्ट्रैक्ट हो रहा हूँ, तो मैं कोशिश करता हूँ कि जितना जल्दी से जल्दी हो सके लेक्चर को ख़त्म किया जाए। ठीक है दोस्तों, ये न्यूज़ भी आपके लिए इंपॉर्टेंट ही है कि कौन सी भारतीय कंपनी ने स्पुतनिक भी टीकों के निर्माण के लिए रेड्डीज लेबोरेटरीज से समझौता किया है? तो शिल्पा मेडिकेयर। किसने दोस्तों? शिल्पा मेडिकेयर ने रेड्डीज लेबोरेटरी से समझौता किया है और यही स्पुतनिक भी टीकों का निर्माण भारत में करेगा। अब आपके लिए एक प्रश्न छोड़े जा रहा हूँ। क्या प्रश्न है कि प्रश्न ये है कि जॉनसन एंड जॉनसन को टीका का निर्माण भारत में कौन सी कंपनी करेगी, ये आपको कमेंट करके बताना है। प्रश्न को ध्यान से सुनिए, जॉनसन एंड जॉनसन के टीकों का निर्माण भारत में कौन सी कंपनी करेगी, ये आपको कमेंट करके बताना है। अब अगले प्रश्न की ओर हमको जाना है। अगला प्रश्न क्या है दोस्तों कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने घर पर आइसोलेशन में रह रहे कोविड नाइन्टीन रोगियों के नियमित निगरानी के लिए H I T home isolation team COVID app launch किया है? ठीक है, इसका फुल फॉर्म यही होता है, होम आइसोलेशन टीम, या टी से क्या होता है मुझे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है, आप लोग देख लीजिएगा। चलिए, तो इस ये बिहार किया है, किसने? बिहार। हाँ, home isolation treatment COVID app. ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये बिहार सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है ताकि घर में जितने भी लोग आइसोलेशन में रह रहे हैं या फिर अपना कोरोना से ग्रस्त हैं, अपना उपचार करवा रहे हैं, वो उनकी निगरानी बढ़िया से किया जा सके। ठीक है, किसके द्वारा? बिहार सरकार के द्वारा। चलिए अगला प्रश्न है कि किस राज्य सरकार ने कोरोना की वजह से जान गंवाने वाले लोगों के आश्रितों को पच्चीस सौ रुपये पेंशन और बच्चों को मुफ्त शिक्षा देने की घोषणा की है? तो ये दिल्ली सरकार के द्वारा की गई है, काफ़ी सराहनीय कदम। दिल्ली सरकार ने यह भी किया था कि ऑटो रिक्शा वाले को पाँच हज़ार रुपये पर मंथ देने की घोषणा की थी, आप लोगों को जहाँ तक याद हो, तीन महीने के लिए। चलिए, ये सब बातें बस ध्यान रखने की ज़रूरत है, प्रश्न में इतने नहीं पूछे जाएंगे। तब तक आपका अगला प्रश्न है कि पाकिस्तान के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किन्हें नियुक्त किया गया है? तो ये है हमारे मोईद यूसुफ साहब। कौन? मोईद यूसुफ साहब पाकिस्तान के नए राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं। और यदि इंडिया की बात कर ले तो कौन सुरक्षा सलाहकार है? नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है? अरे अजीत डोभाल, वाह, आप लोगों को तो याद ही है। चलिए अगला प्रश्न है कि विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के क्षेत्र के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिष्ठित पुरस्कार 2020 मिलेनियम टेक्नोलॉजी प्राइज से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये आपको बहुत सारा लंबा चौड़ा ऑप्शन दिख रहा होगा, तो डेविड क्लेनरमैन ध्यान रखिएगा, और एक शंकर बाला सुब्रमण्यम जो कि भारतीय मूल के हैं। ठीक है, बाकी लंबे चौड़े ऑप्शन आपके पढ़ने के लिए है, मेरे बताने के लिए नहीं है। अगला प्रश्न आपके लिए दोस्तों कि किस राज्य ने अपने कानून के माध्यम से सूक्ष्म वित्त को नियंत्रित करने का प्रस्ताव दिया है? चलिए इसको हम स्किप करके आगे बढ़ेंगे। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, हर वर्ष वर्ल्ड मेट्रोलॉजी डे कब मनाया जाता है? विश्व मौसम विज्ञान दिवस 20 मई को। कब दोस्तों? 20 मई को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा।
और ज़्यादा कुछ है इसके बारे में नहीं। चलिए, ये प्रश्न आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में कौन सी राज्य सरकार ने अपने राज्य में विधान परिषद की स्थापना करने की घोषणा की है? तो पश्चिम बंगाल खुराफाती करने में लगा हुआ है, तो इसने घोषणा की हम अपने राज्य में विधान परिषद की स्थापना करेंगे। यदि आपसे प्रश्न पूछे दोस्तों कि वर्तमान में कितने राज्यों में विधान परिषद है, तो छः राज्यों में। कौन कौन? बिहार, यूपी, कर्नाटक, चलिए थोड़ा सा तेलंगाना भी घूम लीजिए, चार हो गए, महाराष्ट्र और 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 आंध्र प्रदेश। हाँ, तो ये छः राज्यों में आपका क्या है, विधान परिषद है। और आंध्र प्रदेश मांग कर रहा है कि हम विधान परिषद खत्म करेंगे। और जहाँ तक मैंने यूपी की बात की तो यूपी में विधान परिषद की सर्वाधिक सीटें हैं, कितने हैं, सौ। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और बिहार का भी आप लोग एक बार ध्यान रख लीजिए, सेवेंटी फाइव है। चलिए अगला है कि ईरान ने हाल ही में फरजाद बी गैस परियोजना से किस देश को बाहर किया है? तो ईरान ने फरजाद बी गैस परियोजना से किसे बाहर किया है दोस्तों? तो भारत को किया है। ध्यान रखिएगा, भारत को फरजाद बी गैस परियोजना से ईरान बाहर कर दिया है, जो कि भारत के लिए थोड़ा सा बैड न्यूज़ है। ओके, और कुछ दिन पहले आपको ये भी न्यूज़ आई थी कि चाबहार परियोजना से भी भारत को बाहर किया था, लेकिन बहुत सारे लोगों को समझने में दिक्कत हुई थी कि चाबहार परियोजना से नहीं, चाबहार रेल परियोजना की जो भारतीय कंपनी रेल बनाने वाली थी, रेल लाइन बिछाने वाली थी, वो दूसरे कंपनी को दे दी गई। ठीक है, बाहर नहीं किया गया, हमें अभी तेल वहाँ से प्रॉपर मिलेगा। ठीक है, और बाकी चाबहार पर इतनी बातें हो गई तो, तो अभी ये बताने की ज़रूरत है ही नहीं कि चाबहार बंदरगाह कहाँ है। ये आपको पता ही होगा कि चाबहार बंदरगाह कहाँ है, ईरान में है। यदि आप लोग बात कीजिएगा, मैं नक्शा नहीं बनाऊंगा, मैं ऐसे ही बता देता हूँ कि मान लीजिए ये ईरान है, ये चाबहार पोर्ट है, तो इससे कुछ ही दूर पर पाकिस्तान का ग्वादर पोर्ट है। कौन सा? ग्वादर पोर्ट। ये चीन के सहयोग से बन रहा है और ये भारत के सहयोग से डेवलप हो रहा है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा दोनों का, चूँकि इधर से इंडिया जा नहीं सकता है तो इधर से होकर ये अफगानिस्तान जाना चाहता है। ठीक है, तो इसीलिए इसको डेवलप करने में लगा हुआ है। चलिए अब अगले प्रश्न की ओर चलेंगे कि पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के अनुसार 2009-10 और 2020-21 के मध्य पूरे भारत में ट्रेनों की चपेट में आने से कुल कितने हाथियों की मौत हुई है? ये दुखद न्यूज़ है कि एक सौ छियासी हाथियों की मौत इन 10 सालों में हो गई। ठीक है, ट्रेन से सिर्फ, मतलब ट्रेनों की चपेट में आ जाने से, क्योंकि इन लोगों का ज़्यादा अभी संख्या है नहीं, अभी तो फ़िलहाल है पर्याप्त मात्रा में, लेकिन यदि कुछ दिन में ये लोग भी आपको दिखेंगे रेड डाटा लिस्ट में। लेकिन जितना योजनाएं चल रही है, जितनी परियोजनाएं चल रही है, उससे ऐसा लगता है कि ऐसा कभी ना हो पाएगा। ठीक है, चलिए फिलहाल अगले प्रश्न की ओर चलेंगे कि कोरोना के बढ़ते कहर से निपटने के लिए किस देश ने 12 से 15 साल के बच्चों के टीकाकरण के लिए कोरोना वैक्सीन फाइजर बायोनटेक को मंजूरी दे दी है? तो ये सिंगापुर का काम होगा। जी हाँ, ये सिंगापुर का ही काम है, ध्यान रखिएगा। और ज़्यादा कुछ नहीं इसके बारे में। अपने देश में भी ट्रायल है कि 12 से 18 साल तक के बच्चों को दिया जाए, नहीं 12 से 18 नहीं, 14 से 18 तक। अब देखिए जब ट्रायल पूरा हो जाएगा तो सबको मिलने लगेगा। अब 18 प्लस को मिला, 45 प्लस को मिला, फ्रंट लाइन वॉरियर्स को मिला, आप सबको भी मिलेगा, धैर्य रखें। और फिलहाल आप सबको तो मिल ही गया होगा, आप लोगों में से सब तो 18 प्लस हो गए ही।
चलिए, और
यदि आपको स्लॉट खाली नहीं मिल रहा है तो क्या करना है, पेटीएम डाउनलोड कीजिए, पेटीएम पर रजिस्टर कीजिए, आपको स्लॉट जब भी मिलेगा नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा कि हाँ भाई आपका स्लॉट खाली है, चलिए जल्दी से रजिस्टर कर लीजिए। ओके, चलें अब अगले प्रश्न की ओर। नहीं, ये प्रश्न तो हुआ ही नहीं, अगले प्रश्न की ओर मैं क्यों जाऊं। प्रश्न है कि किस देश ने पक्षियों की आबादी पर अपने हालिया अध्ययन में दुनिया में 50 अरब व्यक्तिगत जंगली पक्षियों का अनुमान लगाया है? कि पूरे दुनिया में 50 अरब जंगली पक्षी है, किस देश ने अनुमान लगाया है? ऑस्ट्रेलिया में। आपको याद है पिछले साल ऑस्ट्रेलिया में आग लगी थी और न्यूज़ है कि 3 करोड़ से भी ज़्यादा पशु पक्षियों की मौत हो गई थी। आप लोग को याद है ना, काफ़ी खतरनाक आग लगा था। ठीक है, क्यों? क्योंकि ऑस्ट्रेलिया में भी बहुत सारा जंगल, जंगल है और बहुत सारा रेगिस्तान भी है। ठीक है, और गर्मी का दिन चल रहा था जनवरी फरवरी के आसपास और आग लग गई थी। चलिए अगला प्रश्न है कि state of the economy report किस संस्थान के द्वारा जारी की जाती है? आरबीआई के द्वारा जारी की जाती है, इसके बारे में और कुछ नहीं। ठीक है, अगला प्रश्न है, एक निधन से रिलेटेड प्रश्न है कि हाल ही में पॉल मुनि का उनासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया, वो किस क्षेत्र से संबंधित है? फिल्म जगत। इसके बारे में भी ज़्यादा कुछ नहीं बताना है, डायरेक्ट अगले प्रश्न की ओर हमको आना है। अगला प्रश्न है कि पुणे महाराष्ट्र में है, यह बात आपको पता होगी कि पुणे महाराष्ट्र में कृषि से संबंधित देश का पहला केंद्र खोला गया है, उसका नाम क्या रखा गया है? तो महाराष्ट्र के पुणे में कृषि से संबंधित देश का पहला केंद्र खोला गया है जिसका नाम रखा गया है कृषि निर्यात सुविधा केंद्र। क्या दोस्तों? कृषि निर्यात सुविधा केंद्र। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि विश्व सांस्कृतिक विविधता दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? When is world cultural diversity day celebrated every year? 21 मई को। हम लोग 21 मई तक पहुंच चुके हैं। अब ये देखिए, ये आप लोग स्क्रीनशॉट या कॉपी पर रख सकते हैं कि मई के जितने भी इंपॉर्टेंट डेज हैं इसके बारे में दिया हुआ है। ये तो एक्स्ट्रा मसाला में डिस्कशन किया ही जाता है, वैसे आप लोग चाहो तो कॉपी पर लिख लो, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, चलिए, हाँ ब्लैक फंगस की बात मैं करना चाह रहा था कुछ देर पहले, कर नहीं पाया, चलिए कोई नहीं, अब कर लेते हैं कि किस राज्य सरकार ने म्यूकोमिकोसिस रोग को राज्य में महामारी घोषित किया है। इतना कठिन नाम आपको याद नहीं रखना है, तो ध्यान रखिए कि ब्लैक फंगस को महामारी घोषित करने वाला पहला राज्य कौन बना है? तो ये राजस्थान घोषित किया है। और ये ब्लैक फंगस है और बिहार में शायद वाइट फंगस भी पाया जा रहा है, वाइट फंगस। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। इतने, इतने सारे उपकरण हो गए, इतने सारे रोग बीमारी हो गए हैं कि बहुत सारे अन्य अन्य रोग बीमारी के नाम आपको पता चलेंगे। बहुत ही अमेजिंग अमेजिंग रोग बीमारी का नाम आपको पता चलेगा। आप लोग धैर्य बनाए रखें। तो ये रोग है ब्लैक फंगस, ठीक है, और एक और रोग कौन है? वाइट फंगस। तो ब्लैक फंगस को कौन से राज्य ने महामारी घोषित किया है? तो ये राजस्थान ने। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है कि केंद्र सरकार ने किस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से अपनी प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट वापस लेने को कहा है? ये अच्छा कदम है, देखते हैं इस पर क्या अपडेट करता है। ये Whatsapp को कहा गया है। Whatsapp को सेंट्रल गवर्नमेंट बोली है कि आपका जो प्राइवेसी पॉलिसी अपडेशन है इसको आप लोग क्या कीजिए, हटा दीजिए। ठीक है, अब देखिए कहाँ तक ये कारगर हो पाता है। यदि हटता है तब भी बेहतर, और नहीं हटता है तो बैन हो जाए Whatsapp, वो भी सही है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है हमें, कुछ भी हो हमें क्या लेना देना।
अगला प्रश्न है कि mixed martial artist world championship जीतने वाले पहले भारतीय मूल के खिलाड़ी कौन हैं? नाम अर्जन भुल्लर है। कौन? अर्जन भुल्लर, ठीक है। और जब खिलाड़ी की बात आ रही है तो अभी हाल फिलहाल में न्यूज में रहने वाले सुशील कुमार का नाम आप लोगों को पता ही होगा। ओलंपिक पदक जीतने वाले इकलौते ऐसे व्यक्ति जो दो बार ओलंपिक पदक जीते हैं, ठीक है। कॉमन गेल्थ, कॉमनवेल्थ गेम्स में तीन बार गोल्ड मेडल जीते हैं। कौन? सुशील कुमार। और न्यूज में क्यों है? क्योंकि उन पर आरोप है कि वो क्या किए हैं, अपने साथी छोटे पहलवान को कत्ल कर दिए हैं, ठीक है। इसलिए उन पर एक लाख का इनामी वारंट जारी किया गया है, ठीक है। अब देखिए उन्हें हत्यारा करार दिया गया है, फिलहाल उन्हें भगोड़ा घोषित किया गया है, हत्यारा तो हो ही गए। अब देखिए आगे क्या होता है, आगे जो भी होगा आपको पता चल ही जाएगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा, अर्जन भुल्लर साहब mixed martial artist world championship जीतने वाले पहले भारतीय मूल के खिलाड़ी हैं। अब अगला प्रश्न कि भारतीय नौसेना ने इकतालीस सालों तक किस नौसेना जहाज को आज से सेवामुक्त करने की घोषणा की है? तो ये आईएनएस राजपूत अब सेवामुक्त हो चुका है। जब कोई नया नया ऐड होता है तो उसको कमीशन कहते हैं और जब रिमूव होता है तो उसको डीकमीशनड कहते हैं, ठीक है। तो ये जो आईएनएस राजपूत है ये अब डिसकमीशनड हो गया भारतीय नौसेना से, ठीक है। चलिए ये प्रश्न, ओहो ये प्रश्न तो इतने बार हो चुके हैं कि आपको सपनों में भी इसके सपना आते होंगे। क्या कि अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका तो शायद ऑप्शन की जरूरत होगी भी नहीं आप लोगों को, आप लोग बता दीजिएगा कब। 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। आप लोगों को क्या करना है, एक प्रश्न, आज का दूसरा प्रश्न, इसकी थीम क्या थी, जल्दी से कमेंट करके जवाब दे दीजिए। Waiting for your comments. Okay, तो 22 मई को ये मनाया जाता है। ओहो हो हो, एक और काफ़ी दुखद निधन आपके सामने हाजिर है। एक बहुत ही मशहूर पर्यावरणविद थे जिनका नाम सुंदरलाल बहुगुणा था, इनका निधन हो गया है। सुंदरलाल बहुगुणा को तो आप अवश्य जानते होंगे, नहीं जानते हैं? अरे चिपको आंदोलन तो जानते ही हैं कि पेड़ से चिपक जाओ। चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन थे? यही थे सुंदरलाल बहुगुणा, और इनका निधन हो गया है, ठीक है। चलिए एक प्रश्न कि हाल ही में यूनेस्को की टेंटेटिव सूची में कितने और भारतीय स्थलों का चयन किया गया है? यूनेस्को की टेंटेटिव सूची जो है उसमें छः अन्य भारतीय स्थलों का चयन किया गया है। कौन-कौन से हैं, क्यों चयन किया गया है, क्या उसकी खासियत है, ये सारी बात का एक स्पेशल वीडियो आ चुका है हमारे चैनल पर, जाइए आप लोग जाकर देख लीजिए, काफ़ी मज़ा आएगा। मात्र पाँच छः मिनट का वीडियो है, ठीक है दोस्तों। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलेंगे कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने हॉस्पिटल बेड के ऑनलाइन बुकिंग के लिए अमृत वाहिनी ऐप लॉन्च किया है? अमृत वाहिनी ऐप लॉन्च किया है किस लिए दोस्तों? हॉस्पिटल बेड के ऑनलाइन बुकिंग के लिए। और ये किस राज्य सरकार के द्वारा किया गया है? ये झारखंड के सरकार के द्वारा की गई है, ठीक है। तो झारखंड सरकार द्वारा काफ़ी बेहतरीन ऐप लॉन्च किया गया है, नाम है अमृत वाहिनी ऐप। किस लिए? ताकि आप लोग हॉस्पिटल में ऑनलाइन बेड की बुकिंग कर सको। ओके दोस्तों, तो ये था हमारा weekly current affairs. I hope कि आपको ये सेशन काफ़ी अच्छा लगा होगा। यदि सेशन अच्छा लगा है तो दबा कर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ओके दोस्तों, मिलता हूँ आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। ख्याल रखिएगा।
अपनी बारी आने पर वैक्सीन अवश्य लीजिएगा। वैक्सीन कैसे लेना है, स्लॉट नहीं मिल रहे हैं, पेटीएम के थ्रू रिमाइंडर ले लीजिए। ओके, मिलता हूँ आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद, Shivam signing off, tata, bye.